सस्ते हो सकते हैं टीवी, मोबाइल और पो कुछ प्रोडक्ट के दाम कम कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनियाँ करीब साल भर से सुस्त पड़ी मांग को बढ़ावा देने के लिए प्रोडक्ट के दाम घटाने पर विचार कर सकती हैं। ऐसा इनपुट लागत में आ रही कमी कमी की वजह से संभव होगा। इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट से यह बात सामने आई है। दरअसल, टेलीविज़न, मोबाइल फ़ोन, उपभोक्ता को मिलेगी राहत। सेमीकंडक्टर चिप के दाम सबसे निचले स्तर पर आ गए हैं। ग्लोबल कंपोनेंट की कीमत साठ, आठ प्रतिशत तक गिर गई है। चीन से आने वाले कंटेनरों का भाड़ा एट हंड्रेड फिफ्टी एक शून्य ओ शून्य डॉलर पर आ चुका है। सभी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के कंपोनेंट की कीमतें और उनकी ढुलाई की लागत कोविड पूर्व स्तर से नीचे चली गई हैं। ऐसा मांग में दुनिया भर के स्तर पर कमी आने और कुछ देशों में आर्थिक सुस्ती के कारण हो रहा है। जैन ग्रुप के एमडी प्रदीप जैन ने कहा कि चिप्स और कैमरा मॉड्यूल सहित सभी स्मार्टफोन कंपोनेंट की कीमतें गिर गई हैं। त्योहारी सीजन के आसपास बाजार में हलचल पैदा करने लागत 8000 डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गई थी, जो अब 850 माइनस एक हज़ार डॉलर है कि सेमीकंडक्टर चिप्स की कीमतें भी अब तक के सबसे निचले स्तर पर आ गई हैं, जो कोविड के समय का लगभग दसवां हिस्सा है। वहीं इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की कीमत साठ माइनस अस्सी प्रतिशत तक। मैनेजिंग डायरेक्टर अतुल लाल ने कहा, अप्लायंसेज और कंप्यूटर के अधिकांश इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की कीमतें और उन्हें कारखानों तक भेजने की लागत था। उस दौरान चीन से कंटेनरों की ढुलाई पिछले दो वर्षों में रिकॉर्ड ऊंचाई को छूने के बाद कोविड पूर्व स्तर पर आ गई है। इसके अलावा लागत के कम दबाव से तक गिर गई है। एग्जीक्यूटिव्स का कहना, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनियों के परिचालन लाभ मार्जिन में भी बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। इंडस्ट्री से जुड़े सीनियर लोगों का कहना है कि कंपनियाँ इस इनपुट लागत में गिरावट का कुछ हिस्सा दिवाली के बाद उपभोक्ताओं के साथ कम है। डिक्सन टेक्नोलॉजीज इंडिया के बांटने पर विचार कर सकती है, जिस दौरान कोविड अपने चरम पर डिक्सन टेक्नोलॉजीज, हैवेल्स और ब्लू स्यार जैसी कंपनियों ने पिछली तिमाही में अपनी कमाई का ब्यौरा देते समय संकेत दिया था कि इस साल उनके मार्जिन में सुधार आने की संभावना है। डिक्सन मैनेजमेंट ने कहा था कि ग्लोबल लेवल पर औपन सेल की कीमतों में गिरावट के कारण उसके उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स पोर्टफोलियो का औसत बिक्री मूल्य 2021-2022 के 16,400 रुपये की तुलना में 2022-23 में लगभग 11,500 रुपये पर आ गया है। दिलचस्प बात यह है कि कुछ इंडस्ट्री के एग्जीक्यूटिव्स ने कहा कि पिछले कुछ हफ्तों में माल ढलाई लागत में चार से पाँच फीसदी का इजाफा हुआ है, लेकिन यह मांग में गिरावट के कारण है। इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांड हायर इंडिया के अध्यक्ष सतीश एनएस ने कहा है कि कमजोर मांग के कारण कंटेनर नहीं भरे में मदद करने के लिए ब्रांड इनमें से जा रहे हैं।